hello friends, मैं आदित्य और आपके अपने YouTube channel always study में आप सभी का स्वागत करता हूं। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर दीजिए। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, इसमें जो है विज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हैं उन्हें पे डिस्कस किया गया है। ठीक है, विज्ञान के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इन्हीं पे जो है डिस्कस किया गया है। क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा हाइड्रोजन का आइसोटोप है? निम्न में कौन सा हाइड्रोजन का आइसोटोप है? तो विकल्प डी इसमें सही है, ऊपर के सभी। ऊपर के सभी क्या है वो देखते हैं। प्रोटियम, ट्यूटेरियम, ट्रिटियम। ठीक है, आपके ये तीनों विकल्प जो है सही है, अर्थात कि विकल्प डी आपका इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, फसल, फसल, फसल संयंत्र का कवर रोग निम्न में से कौन सा है? फसल संयंत्र का कवर रोग निम्न में से कौन सा है? कपास की विल्ट, कपास की विल्ट जो है ये फसल संयंत्र का कवर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। विकल्प बी इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, परमाणु, परमाणु विखंडन प्रक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है बिजली बनाने में। बिजली बनाने में किया जाता है। परमाणु विखंडन जब किया जाता है, परमाणुओं को टुकड़ों में बांटा जाता है, इस प्रकृति, इस प्रक्रिया के दौरान जो है उत्पन्न ऊर्जा जो होती है उसे बिजली बनाने के काम में लिया जाता है। विकल्प बी आपका इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन गैसों के प्रसरण का एक उदाहरण है? इनमें से कौन गैसों के प्रसरण का एक उदाहरण है? ये चार विकल्प दिए गए हैं, पूछा जा रहा है ये जो है गैसों का प्रसरण का उदाहरण कौन है? खाने की सुगंध, अगरबत्ती की खुशबू, इत्र की महक, ये तीनों हैं, अर्थात कि विकल्प डी इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से, अगला जो क्वेश्चन है वो है, निम्न में से किसमें अधिक ताप है? बर्फ, उबलते पानी, भाप और ऊपर के सभी। विकल्प आपका इसमें सी सही है, भाप। आपको सीधा सीधा समझना होगा, बर्फ से ताप नहीं मिलता, बर्फ गलता है। उबलते पानी और भाप, भाप जो है सबसे ज़्यादा ताप देने वाला है भाप। ठीक है, विकल्प सी आपका इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन महामारी और अस्थानिक दोनों प्रकार की बीमारियां हैं? अस्थानिक और जो है महामारी, महामारी और अस्थानिक दोनों प्रकार की बीमारियां हैं। ये तीन चार विकल्प दिए गए हैं, पूछे जा रहे हैं इनमें से कौन महामारी और स्थानिक दोनों प्रकार की बीमारियां हैं। विकल्प भी आपका ये जो है अस्थानिक और अस्थानिक और महामारी दोनों प्रकार की बीमारी है, हैजा। विकल्प भी आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन, निम्न में से कौन ग्राफेन के बारे में सही नहीं है? निम्न में से कौन ग्राफेन के बारे में सही नहीं है? विकल्प बी तीन डायमेंशनल स्ट्रक्चर, तीन डायमेंशनल स्ट्रक्चर जो है ये ग्राफेन के बारे में सही नहीं है। विकल्प बी इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, रेजिन, रेजिन क्या है? रेजिन क्या है? रेजिन जो है मेलवेयर है, मेलवेयर, ठीक है, मेलवेयर रेजिन है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, लीफाई के लिए गलत कथन कौन सा है? लीफाई के लिए गथन गलत कथन कौन है? तो गलत कथन जो है यह एक वायर कनेक्शन है, यह एक वायर कनेक्शन है। लीफाई जो है, लीफाइल के लिए कौन सा गलत कथन है पूछा जा रहा है, तो यह एक यह एक वायर कनेक्शन है। विकल्प बी इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा अणु, सबसे बड़ा अणु कौन सा है जो मानव तन का एक हिस्सा है? सबसे बड़ा गुणसूत्र वन है। गुणसूत्र वन जो है वो मानव तन का सबसे बड़ा हिस्सा है, ठीक है, गुणसूत्र वन। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पहले प्रकाश की गति को किसने मापा था? पहले प्रकाश की गति को किसने मापा था? ओ लांस रोमन, ओ लांस रोमन ने जो है सबसे पहले प्रकाश के गति को मापा था, ठीक है, विकल्प बी इसमें सही है। आगे देखते हैं, गिरगिट रंग क्यों बदलता है? अगला जो क्वेश्चन है वो है, गिरगिट जो है किस कारण से रंग बदलता है? गिरगिट रंग क्यों बदलता है? तो गिरगिट जो है गर्मी प्रबंधन के लिए रंग बदलते हैं, गर्मी प्रबंधन के लिए गिरगिट रंग बदलते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन आया है, गिरगिट रंग क्यों बदलता है? तो गिरगिट जो है गर्मी प्रबंधन के लिए रंग बदलते हैं, ठीक, विकल्प भी सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आपका है के के इकाई को निम्नलिखित में से क्या मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? के इकाई को निम्नलिखित में से क्या मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो तापमान जो है केल्विन को मापने के लिए जो है, ये मतलब केल्विन इकाई को निम्नलिखित में से क्या मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो तापमान जो है मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। विकल्प बी आप सी इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है vitamin B, vitamin B one की कमी से कौन सी बीमारी होती है? विटामिन बी वन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? वेरी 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 भी जो है कमी से वेरी वेरी रोग जो है, वेरी वेरी बीमारी जो है विटामिन बी वन की कमी से होती है। विकल्प डी आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है राइनो, राइनो वायरस की वजह बनता है। राइनो वायरस की वजह बनता है आम जुकाम, आम जुकाम की वजह से राइनो वायरस की वजह बनता है। ठीक, विकल्प ए इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसे, निम्नलिखित में से किसे स्टार क्वीन नेबुला के रूप में भी जाना जाता है? निम्नलिखित में से किसे स्टार क्वीन नेबुला के रूप में भी जाना जाता है? मेरी मेसियर, मेसियर सोलह, मेसियर सोलह को जो है स्टार क्वीन नेबुला के रूप में जाना जाता है। विकल्प ए इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। कितना कुल ऑक्सीजन और रक्त शरीर में मस्तिष्क द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? कितना कुल मतलब कि कितना भाग जो है, कुल भाग जो है ऑक्सीजन और रक्त शरीर में मस्तिष्क द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। 20% जो है रक्त जो है शरीर के मस्तिष्क द्वारा जो है इस्तेमाल किया जाता है, ऑक्सीजन और रक्त। ठीक, विकल्प ए सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? मानव शरीर की, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी स्टे, स्टेपीज, स्टेपीज है। ठीक है, विकल्प भी आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है मात्र दो ऊतक, मात्र दो ऊतक कौन से हैं जो खून से ऑक्सीजन प्राप्त नहीं करते?
मात्र दो ऊतक कौन से हैं जो खून से ऑक्सीजन प्राप्त नहीं करते? नाखून और कार्निया। नाखून और कार्निया जो है ये दो ऊतक हैं जो खून से ऑक्सीजन प्राप्त नहीं करते हैं। ठीक, विकल्प ए आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आंख का कौन सा भाग आंख के रंग का निर्धारण करता है? तो आइरिस जो है वो आंख का भाग जो है आंख के रंग का निर्धारण करता है, आइरिस। विकल्प बी आपका इसमें सही है। यहाँ पे video समाप्त हुआ। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक पे। Thanks for watching.